हेलो दोस्तों, GS VAANI में आप सभी का स्वागत है। मैं यश चंद्रा। आज हिंदी साहित्य के इस यात्रा में हम भाषा और व्याकरण पढ़ रहे थे हिंदी का। कल इसकी पहली क्लास थी और उसमें हमने काफ़ी कुछ देख लिया, कैसे हिंदी का विकास हुआ <clears throat> और वह पालि प्राकृत अपभ्रंश से होते हुए किस प्रकार से आज पुरानी हिंदी पर आ चुकी है। मेरी अत्यधिक व्यस्तता की वजह से क्लास को मैं इस हिसाब से नहीं अभी प्रॉपर कर पा रहा हूँ, थोड़ा सा व्यवधान है। मैंने बोला था पहले इसी दो तीन दिन रहेगा व्यवधान, तो यह पार्ट्स में वीडियो भी आ रही है। प्रयास रहेगा, चूंकि कुछ चैप्टर जब बहुत बड़े हो जाते हैं तो आपके लिए भी वह व्यवहारिक नहीं रह जाएगा कि दो घंटे का ढाई घंटे का लगातार आप लेक्चर देख पाएँ। तो छोटे छोटे लेक्चर रहेंगे, आपको सुनने में आसानी होगी, बार बार सुन सकते हैं। तो चलिए आज हम यह भाषा और व्याकरण का दूसरा अध्याय प्रारंभ करते हैं। और जैसा कि मैं कल भाषा की महत्ता के विषय में आपको बता दिया था, आप किसी भी क्षेत्र में कार्य कर रहे हो, भाषा पे आपकी अच्छी पकड़ होनी चाहिए। और भाषा पर अच्छी पकड़ तभी हो सकती है जब आप अच्छे प्रमाणिक साहित्य पढ़ते हो, बराबर पढ़ रहे हो, आपको व्याकरणिक ज्ञान हो। देखिए <clears throat> मैंने पहले एक चीज बोल दिया कि <clears throat> अच्छे साहित्य का अध्ययन, तो इसका अर्थ यह हुआ कि अगर आप अच्छे साहित्य का अध्ययन करते हैं तो भी भाषा पर आप अच्छी पकड़ बना सकते हैं। लेकिन उसके साथ साथ अगर आप अच्छे साहित्य न भी पढ़ें तो भी अगर आपने व्याकरण का अच्छा अध्ययन किया है तो आपकी भाषा परिनिष्ठित रहेगी, आपकी भाषा काफी शुद्ध रहेगी। <clears throat> चलिए पुरानी हिंदी या प्रारंभिक हिंदी के बारे में बात कर लेते हैं, जहां से परीक्षा में आपके प्रश्न लगातार बन रहे हैं, आगे बनते रहेंगे। और यहां से प्रश्न जो भी आएंगे परीक्षा में, तो मेरी इस कक्षा से बाहर प्रश्न बनने की संभावना नगण्य होगी। मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूं, बहुत कम होगी। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने परवर्ती अपभ्रंश को ही पुरानी हिंदी कहा है, जो परवर्ती अपभ्रंश भाषा थी। आठवीं नौवीं शताब्दी में सिद्धों की भाषा में हमें अपभ्रंश से निकलती हिंदी स्पष्ट दिखाई पड़ती है। कुछ विद्वानों ने पुष्पदंत, पुहदंत भी कहीं कहीं मिलेगा, को हिंदी का कवि कहा है, लेकिन वे निसंदेह अपभ्रंश के कवि हैं। उनकी कृतियों में कहीं कहीं विकासमान हिंदी का प्रयोग अवश्य दिखता है। विकासमान हिंदी से तात्पर्य ऐसी भाषा जहां से हिंदी का पुट देखने को मिलता है, यानी कि हिंदी वहां दिख रही है कि यहां से हिंदी आगे बढ़ना चाह रही है, निकल रही है। <clears throat> पौमचरियों में उदीयमान हिंदी के छिटपुट उदाहरण मिलते हैं।
विद्यापति और ज्योतिरीश्वर ठाकुर के यहाँ भी पूर्वी हिंदी के बीज मिल जाते हैं। नाथों और जोगियों की वाणी में आरंभिक हिंदी का निखरा रूप दिखाई देता है, यानी परिष्कृत रूप दिखाई देता है। शुद्ध खड़ी बोली के प्रारंभिक नमूने खुसरो की शायरी में मिलते हैं। हरदेव बाहरी ने लिखा, हम डॉक्टर माता प्रसाद गुप्त और डॉक्टर कैलाश चंद्र भाटिया के विचार से सहमत हैं कि रोड कवि कृत राउल वेल एकमात्र ऐसी कृति है जिसमें एक भाषा के लक्षण मिलते हैं। अवधि, खड़ी बोली, दक्षिणी, किसी का भी एक भाषी ग्रंथ 1250 ईस्वी से पहले उपलब्ध नहीं है और यही तीन भाषाएं ऐसी हैं जिनकी परंपरा आगे चली है। अब बात करते हैं आधुनिक आर्य भाषाओं की। देखिए यहां पे अगर कुछ हेडिंग आपकी समझ में नहीं आ रहा है तो पिछली वीडियो आप जरूर देखिएगा, उससे कनेक्ट कर पाएंगे आप। हमने पीछे भाषा का वर्गीकरण देखा था, भाषा का विभाजन देखा था, <clears throat> भारोपीय भाषाएं देखी थी, उसमें जो भारतीय आर्य भाषाएं हैं उनके बारे में डिटेल देख रहे हैं। आधुनिक आर्य भाषाओं का विकास अपभ्रंश से हुआ है। सर्वप्रथम 1880 ईस्वी में आधुनिक आर्य भाषाओं का वर्गीकरण हार्नले ने किया था। हार्नले ने जो किया था वर्गीकरण, उसमें क्या है देखिए, इधर देखते हैं वर्ण, इधर भाषाएं। पूर्वी गौड़ियन, पूर्वी हिंदी का निकला उससे बंगला, आसमी और उड़िया निकली। पश्चिमी गौड़ियन से पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, गुजराती, सिंधी और पंजाबी। यह बहुत अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा, यहां से प्रश्न बहुत बार बनते हैं। उत्तरी गौड़ियन में देखें तो गढ़वाली बनेगी जो पहाड़ी क्षेत्रों में है, नेपाली और पहाड़ी। दक्षिणी गौड़ियन की बात करें तो मराठी। द्रविड़ की बात कर छोड़ दीजिए क्योंकि द्रविड़ियन जो लैंग्वेज है वो बिल्कुल इससे अलग है, तो इसमें वो चीजें नहीं आएंगी। हार्नले मध्य देश और केंद्र के आर्य को भीतरी आर्य और चारों ओर फैले आर्य को बाहरी आर्य कहा। जॉर्ज ग्रियर्सन ने linguistic of survey of India, linguistic survey of India में प्रदत्त वर्गीकरण की कुछ इस प्रकार से उदाहरण मौजूद है यहाँ। जॉर्ज ग्रियर्सन की ऐतिहासिक पुस्तक का नाम क्या है, कमेंट करके बताइए जरा। तो उनकी पुस्तक, उन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी थी? बाहरी उपशाखा में उत्तर पश्चिमी समुदाय जिसमें उपबोली आएंगी लहंदा और सिंधी। दक्षिणी समुदाय में मराठी आएगी। पूर्वी समुदाय में उड़िया, बिहारी, बांग्ला और असमिया। मध्य उपशाखा में मध्यवर्ती समुदाय में पूर्वी हिंदी। भीतरी उपशाखा में केंद्रीय समुदाय और पहाड़ी समुदाय दो को शामिल किया जाएगा।
केंद्रीय समुदाय के अंतर्गत पश्चिमी हिंदी, पंजाबी, भीरनी, राजस्थानी, खानदेशी और गुजराती। जबकि पहाड़ी समुदाय में पूर्वी पहाड़ी नेपाली, मध्य पहाड़ी, केंद्रीय पहाड़ी और पश्चिमी पहाड़ी। डॉक्टर सुनीत कुमार चटर्जी ने ध्वनि और व्याकरण को आधार बनाकर ग्रियर्सन के वर्गीकरण की आलोचना की है और अपना एक वर्गीकरण प्रस्तुत किया है। और उन्होंने क्या किया, इन्होंने विभाजन जो किया उसमें उदीच्य, प्रतीच्य, मध्यदेशीय, प्राच्य और दाक्षिणात्य भागों में विभाजित किया। अब इसके भी उपभाग बने। उदीच्य में सिंधी आएगी, लहंदा आएगा और पंजाबी आएगा, यानी कि जो वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया है। प्रतीच्य में राजस्थानी और गुजराती आएंगे, मध्यदेशी में पश्चिमी हिंदी आएगी, प्राच्य के अंतर्गत पूर्वी हिंदी, बिहारी, असमिया, बंगला और उड़िया, दाक्षिणात्य में मराठी। डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा ने सुनीति कुमार चटर्जी के वर्गीकरण में सुधार कर अपना वर्गीकरण प्रस्तुत किया, जैसे उदीच्य, प्रतीच्य, मध्यदेशी, प्राच्य, दाक्षिणात्य। तो इसमें उदीच्य में सिंधी, लहंदा, पंजाबी लगभग वही, प्रतीच्य में गुजराती, मध्यदेशी में राजस्थानी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी और बिहारी, प्राच्य में उड़िया, असमिया, बांग्ला, दाक्षिणात्य में मराठी। देखिए इसको थोड़ा सा ना आप लोग तुलना करके, जैसे एक चार्ट बनाइएगा आप लोग, तो यह क्या करेगा, याद करने में आपको आसानी होगी। चार्ट कैसे बनाइएगा, जैसे एक तरफ जो है, एक तरफ जो ग्रियर्सन के सुनीत कुमार चटर्जी ने जो आधार बनाया है, एक तरफ उनका लिखिएगा सुनीत कुमार चटर्जी का, एक तरफ राम धीरेन्द्र कुमार वर्मा जी का। उसके बाद जो सुनीत कुमार चटर्जी जी का है ये तो एक तरफ पूरा लिख लीजिएगा, दूसरी तरफ केवल वही लिखिए जिसको सुनीत कुमार चटर्जी ने शामिल नहीं किया है, या फिर कुछ दोनों अलट पलट सकते हैं। इस प्रकार से थोड़ा याद करने में आसान हो जाएगा। भोलानाथ तिवारी का अपभ्रंश आधारित वर्गीकरण, अपभ्रंश इधर है और इधर आधुनिक निर्मित उससे भाषाएं हैं। क्यों? क्योंकि देखिए भाषा क्या होता है, भाषा बहता नीर, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जैसे वह समय के साथ निरंतर बदलाव को ग्रहण करता है, तो भाषा जैसे जैसे समय बीतता जाता है उसका स्वरूप बदलता चला जाता है। जैसे आप जानते होंगे वैदिक संस्कृत से संस्कृत, प्राकृत, पालि, प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट, हिंदी, ये बढ़ा। अपभ्रंश में ब्राचड़, पौसाची पश्चिमोत्तर भाग में है और इसके आधुनिक निर्मित भाषाएं जो हैं लहंदा, पंजाबी, सिंधी, पश्चिमी हिंदी। सौरसेनी जो मध्यवर्ती हिस्से में है, इससे कौन सी भाषा निकली, राजस्थानी, पहाड़ी और गुजराती। अर्धमागधी से जो कि मध्य पूर्वी है, इससे पूर्वी हिंदी निकली। मागधी पूर्वी से बिहारी, बंगाली, उड़िया और असमिया निकली। महाराष्ट्री दक्षिणी से मराठी। हरदेव बाहरी जी का भी वर्गीकरण यहाँ पे दिया गया है, देखते हैं हिंदी वर्ग के लिए मध्य पहाड़ी, राजस्थानी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी और बिहारी हिंदी। हिंदीतर और हिंदी वर्ग इसमें कौन कौन से हैं? उत्तरी नेपाली।
उत्तरी में नेपाली, पश्चिमी में पंजाबी, सिंधी और गुजराती, दक्षिणी में सिंघली और मराठी, पूर्वी हिंदी सॉरी पूर्वी में उड़िया, बंगला और असमिया। तो ये हिंदीतर क्षेत्र वाले हैं जो हिंदी से इतर हैं। <clears throat> प्रमुख आधुनिक आर्य भाषाओं की विशेषता देखते हैं, जैसे लहंदा, पंजाबी और सिंधी। इसमें लहंदा में देखते हैं हिंदकी, जटकी, मुल्तानी, चिभाली और पोटवारी। लिपि है लंडा, शारदा लिपि की एक उपशाखा है यह। लहंदा का शाब्दिक अर्थ है पश्चिमी होता है। पंजाबी, पंजाबी में इसकी लिपि लंडा थी, जिसमें सुधार कर गुरु अंगद ने गुरुमुखी लिपि बनाई। मुख्य बोलियां क्या सी हैं इसमें? माझी है, डोगरी है, दोआबी है और राठी है। ये इसकी मुख्य बोलियां हैं। गुजराती देख लेते हैं, सिंधु नदी के दोनों किनारों पर बोली जाती है। इसकी अपनी लिपि लंडा है, लेकिन यह गुरमुखी और फारसी में भी लिखी जाती है। बोलियां इसकी विचोली, लासी, सिराइकी, थरेली और लाड़ी। गुजराती की बात करें, इसकी लिपि गुजराती के नाम से जानी जाती है। गुजराती कैथी से मिलती जुलती लिपि लिखी जाती है। इसमें सिरोरेखा नहीं होती। आप गुजराती आप में से अगर कोई जानता होगा तो आप ध्यान देते होंगे कि इसमें अगर आ, हम मैं गुजराती नहीं जानता तो अगर इस तरह लिखा जाएगा, जैसे हमें कमल लिखना है तो इस तरह लिखा जाएगा, ऊपर की लाइन नहीं रहेगी। मराठी की अगर बात करें, बोलियां इसकी कोंकणी, नागपुरी, कोष्ठी, महारी। लिपि देवनागरी है, किंतु कुछ लोग मोड़ी लिपि का प्रयोग भी करते हैं। तो जब इस तरह की कुछ चीजें आए ना, एक्सेप्शंस हो या फिर कुछ अलग हो, तो जरूर याद रखा करिए। असमी की बात करें तो मुख्य बोली विष्णुपुरिया और लिपि बांग्ला। बांग्ला की बात करें तो बांग्ला प्राचीन देवनागरी से विकसित लिपि बांग्ला में लिखी जाती है। उड़िया, उड़िया प्राचीन उत्कल तथा उड़ीसा की भाषा है। उड़िया की लिपि ब्राह्मी की उत्तरी शैली से विकसित लिपि है। प्रमुख बोलियां गंजामी, संभलपुरी, भद्री। हिंदी का भौगोलिक विस्तार और विविध के रूप में अगर बात करें तो विभाषा, पहले देखते हैं विभाषा, यानी कि विभाषा किसे कहते हैं। विभाषा भी एक प्रकार की बोली ही है। अंतर बस इतना है कि इस क्षेत्र, इसका क्षेत्र बोली की अपेक्षा अधिक व्यापक होता है। इसकी अपनी एक समृद्ध साहित्यिक विरासत है। तो यह भाषा तो नहीं लेकिन विभाषा है, यानी कि बोली और भाषा के बीच की स्थिति। सामान्यतः बोली का विकास कभी विभाषा में और विभाषा का विकास कभी भाषा में हो जाता है। यह मध्यवर्ती क्षेत्र <clears throat> मध्य क्षेत्र में होती है। हिंदी की प्रमुख विभाषाएं कौन कौन सी हैं देखें। खड़ी बोली।
ब्रज भाषा, अवधी, मैथिली आदि। उपभाषा और बोली क्या होती है? भाषा वैज्ञानिक भाषा और बोली के बीच एक और वर्ग को स्वीकारते हैं जिसे उपभाषा कहा जाता है। या किसके बीच? भाषा और बोली के बीच में। किसी सीमित क्षेत्र में बोली जाने वाली स्थानीय भाषा बोली कहलाती है। स्थानीय भाषा और सीमित क्षेत्र, ध्यान रखिएगा, सीमित क्षेत्र में बोली जाने वाली हो, स्थानीय भाषा हो तो बोली हो जाएगी। डॉक्टर भोलानाथ तिवारी जी कहते हैं, एक भाषा के अंतर्गत जब कई अलग अलग रूप विकसित हो जाते हैं तो उसे बोली कहते हैं। हिंदी भाषा का वर्गीकरण पांच उपभाषाओं में किया जाता है। हिंदी की अठारह बोलियां और पांच उपभाषाओं में विभाजन किया जा सकता है, जो इस प्रकार है। आ, इसको मैं चार्ट दूंगा फिलहाल आप लेंगे, मतलब जो पीडीएफ दे दूंगा तो आप पढ़ ही लेंगे। मैं इसमें मोटा मोटी केवल बोलता चलूंगा क्योंकि एक बार ग्रुप में ही एक विवाद, मतलब विवाद तो नहीं कहूँगा, क्वेरी थी एक, जिसे बच्चे आपस में ही हल कर लिए थे। आप कई सारे ऐसे उसमें प्रतिभागी थे। तो मेरा एक टेलीग्राम ग्रुप है, ठीक है, तो अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। प्रतिदिन हम यहाँ पे क्विज कराते हैं, ठीक है। क्विज की टाइमिंग को लेके अभी थोड़ा सा चल रहा है, हो सकता है शाम में रात दस बजे जब भी होगी आप वहाँ सूचना मिलती रहेगी, तो लिंक दिया रहता है चैनल पे, आप क्विज ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप जीएस जी के संबंधित हैं तो GS VAANI वाला जो है gk जीएस वाला ग्रुप ज्वाइन करिए, और अगर आप TGT PGT संबंधित हैं तो यह क्विज ज्वाइन करिए, उसमें लिखा हुआ है स्पष्ट रूप से। तो यहाँ अगर देखें तो अपभ्रंश और उपभाषा और बोलियां पूछा जाता है संख्या। जैसे अपभ्रंश सौरसेनी है, इसकी उपभाषाएं कौन सी हैं? राजस्थानी हिंदी, पहाड़ी हिंदी, पश्चिमी हिंदी। इसमें कितनी उपभाषाएं? तीन। और बोलियां कितनी है देखिए, राजस्थानी के अंतर्गत मारवाड़ी, मालवी, मेवाती, जयपुर ढूंढाड़ी, कुमाऊनी, सॉरी जयपुर ढूंढाड़ी, तो इतनी यहाँ पे मतलब कुल मिला के पांच बोलियां हैं राजस्थानी में। ट वर्ग बहुला है इस, यहाँ ट वर्ग की ज्यादा बहुलता है। और पहाड़ी हिंदी के अंतर्गत कुमाऊनी और गढ़वाली ये दोनों आती हैं। क्षेत्र यहाँ दिया हुआ है, आप देख लीजिए। पश्चिमी हिंदी की बात करें अगर, सौरसेनी अपभ्रंश की ही उपभाषा है। इसमें एक ऐसी दो तीन बोलियां ऐसी हैं जो ओकार बहुलता है, यानी कि जिनमें ओकार शब्द ज्यादा प्रयोग होता है, ओकार स्वर का, और एक आकार बहुलता वाली है। तो जो ओकार वाली हैं वे ब्रजभाषा, कन्नौजी, बुंदेली, <clears throat> इनका क्षेत्र आप देख सकते हैं यहाँ पे। जबकि जो आकार बहुलता वाली हैं वे कौन सी हैं? कौरवी या खड़ी बोली, हरियाणवी, दक्षिणी, ये मानी जाती हैं।
अब बात करें अगर अर्धमागधी की, अपभ्रंश और पूर्वी हिंदी इसकी बोली है, तो इसमें तीन प्रकार की बोलियां आई हैं, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। मागधी अपभ्रंश की अगर बात करें तो इसमें बिहारी हिंदी और इसकी जो उपबोलियां हैं भोजपुरी है, मगही है और मैथिली है। कहाँ कहाँ बोली जाती है मोटा मोटी याद रखिए, जैसे उत्तर प्रदेश का याद रख लीजिए, कुछ मोटा मोटी हिसाब। अब इसमें ज्यादातर आप देखेंगे जो पूर्वी यूपी है उसके ज्यादातर जिले हैं इसमें। बिहार का याद रखिए, देख लीजिए जो बिहार के बॉर्डर के एरिया में कहाँ कहाँ आ रहे हैं, तो थोड़ा एक आइडिया लगा रहेगा आपको कि यहाँ बोला जाता है। इतना डेप्थ में नहीं जाएंगे, लेकिन परीक्षा को कठिन करने के लिए एग्जामिनर उस हद तक जा सकता है, आप उस पर किसी प्रकार का ऑब्जेक्शन नहीं कर सकते कि आपने यहाँ से प्रश्न क्यों पूछ लिया। तो इसलिए मोटा मोटी भी तैयार रखिए, जैसे मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, ये सब क्षेत्र याद रखिए। उसके अलावा कुछ और भी चीजें याद रखिए, उनके साथ साथ छोटी मोटी भाषाओं के ऊपर। अब देखते हैं हिंदी की प्रमुख बोलियां, ठीक है, और नामकरण करता, यह भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यह भी आपकी परीक्षा में खूब पूछा गया है। और जैसे दरोगा पुलिस की भर्ती होती है बिहार में या यूपी में या मध्य प्रदेश में, उन सब में तो एक प्रश्न आना ही आना है। आप पीवाईक्यू उठा के देख लीजिए। हिंदी की प्रमुख बोलियों के नामकरण करता देखते हैं, बोली और इधर नामकरण करता। कौरवी राहुल सांकृत्यायन नामकरण किए हैं हिंदी की उपबोलियों का। राजस्थानी भाषा का नामकरण ग्रियर्सन ने किया है। डिंगल की बांकीदास किए हैं। डिंगल में ध्यान रखिएगा राजस्थानी से मिली हुई भाषा है, ब्रज भाषा राजस्थानी। ब्रजबुली ईश्वर चंद्रगुप्त, बिहारी ग्रियर्सन, भोजपुरी का रेमंड ने, मैथिली का कोलब्रुक ने। हिंदी की प्रमुख बोलियों का उच्चारणगत वर्गीकरण देखते हैं कौन सा है, तो उच्चारणगत विशिष्टता और बोली, जैसे ओकार बहुल, जिसमें ओकार बहुला ओ शब्द ज्यादा इस्तेमाल होगा। ब्रज भाषा, बुंदेली, कन्नौजी, मारवाड़ी, कुमाऊनी, गढ़वाली और मालवी। आकार बहुला में कौरवी, दक्षिणी। उदासीन आकार बहुला में अवधी और बघेली। इकार बहुला में भोजपुरी। अब देखते हैं राजस्थानी हिंदी उपभाषा, इसमें क्या क्या है। राजस्थानी हिंदी उपभाषा राजस्थान, मालवा जनपद, सिंध के कुछ क्षेत्रों तक फैली है। इसको लगभग चार करोड़ लोग बोलते हैं राजस्थानी उपभाषा को। राजस्थानी हिंदी उपभाषा ट वर्ग बहुला उपभाषा है। मराठी में प्रयुक्त ल ध्वनि भी इसमें प्रयुक्त होता है। सॉरी, इसमें पुल्लिंग एक वचन शब्द प्रायः ओकारांत होते हैं, जैसे हुक्को, तारो, ठीक है, इस तरह के शब्द बोले जाते हैं।
पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्दों के बहुवचन के अंत में आ का प्रयोग होता है, जैसे तारा, राता, ठीक है, तो ये बहुवचन के लिए प्रयोग करते हैं। जैसे हमारे क्या कहते हैं, तारे कहेंगे, हिंदी में क्या कहेंगे, तारे या रातें, ऐसे बोलेंगे, ठीक है। इसमें को परसर्ग के स्थान पर नए तथा से परसर्ग के स्थान पर सु का प्रयोग होता है। जैसे राम ने, ठीक है, तो राम सु बोलेंगे, राम सु, ठीक है, इस तरह से को परसर्ग को न और से परसर्ग के स्थान पर सु, राम से राम सु। थोड़ा थोड़ा इस तरह पढ़ते पढ़ते आप भी बोलना सीख जाएंगे। राजस्थानी हिंदी उपभाषा के अंतर्गत चार बोलियां आती हैं, ठीक है, मारवाड़ी, मेवाती, मालवी और जयपुरी। मारवाड़ी को देख लेते हैं थोड़ा सा। राजस्थानी हिंदी की चारों बोलियों में मारवाड़ी प्रमुख बोली है। मेवाड़ी, सिरोही, बागड़ी, हली, शेखावटी आदि मारवाड़ी की प्रमुख उपबोलियां हैं। पुरानी मारवाड़ी को ही डिंगल कहा जाता है। मीरा के पद कहीं ब्रज भाषा और कहीं मारवाड़ी में ही हैं, इसीलिए डिंगल मैंने कहा, ब्रज भाषा मिश्रित। जयपुरी, जयपुर का पुराना नाम ढूंढाड़ है, इस कारण से जयपुरी को ढूंढाड़ी भी कहते हैं। तोरावटी, कांठड़ा, चौरासी, अजमेरी, हड़ौती जयपुर की उपबोलियां हैं। हड़ौती पेंटिंग काफी फेमस है, आप अगर पढ़ेंगे, आर्ट एंड कल्चर पढ़ रहे होंगे या कोई सिविल के आप स्टूडेंट होंगे कोई तो जानते होंगे। मारवाड़ी में ड़ के स्थान पर न का प्रयोग दिखाई देता है, जैसे मणय या मनय, तूड़े तूने, वाणे वाने, इस तरह। मालवी की देखते हैं। लंबे समय तक उज्जैन के आसपास का क्षेत्र मालव या मालवा नाम से प्रसिद्ध रहा। मालवा का पठार है वहां पे, इस कारण यहाँ की बोली को मालवी कहते हैं। सोडवाड़ी, रागड़ी, पाटबी, रतलामी आदि मालवी की मुख्य उपबोलियां हैं। इसमें शब्द के शुरू के अक्षर में स्वर का दीर्घीकरण किया जाता है, जैसे लकड़ी का लाकड़ी, कपड़ा का कापड़ा हो जाएगा, ठीक है। अय तथा औ के स्थान पर ए तथा ओ का प्रयोग होता है। मालवी के प्रमुख सर्वनाम हैं जैसे के, कौन, कीने, किसने, के, क्या। जैसे आप पूछें क्या कर रहे हो तो के कर रहा है, ऐसे बोलेंगे वहां। कारकों में कर्म के साथ खे तथा करण के साथ ती का प्रयोग होता है। मेवाती की हरियाणा हरियाणी से निकटता प्रायः विद्वानों ने स्वीकार किया कि वहां करीबी है। अब मेवाती देखते हैं। मेवाती बोली मव जाति के निवास स्थान मेवात क्षेत्र में बोली जाती है। मव जाति। मेवाती की एक मिश्रित उपबोली अहिरवाटी है, जो गुड़गांव, गुरुग्राम, दिल्ली, करनाल के पश्चिमी क्षेत्र आदि में बोली जाती है। राठी, नहरे, कठर, गुजरी आदि मेवाती की अन्य उपबोलियां हैं।
बिहारी हिंदी उपभाषा के बारे में देखते हैं। इस उपभाषा में तीन प्रमुख बोलियां आती हैं, भोजपुरी, मगही और मैथिली। तो चलिए पहले भोजपुरी की थोड़ी से जो है देख लेते हैं, भोजपुरी के बारे में क्या-क्या चीजें हैं। तो जब भोजपुरी की बात करते हैं तो भोजपुरी का बोली के अर्थ में सर्वप्रथम जो प्रयोग हुआ था, भोजपुरी का बोली के अर्थ में सर्वप्रथम प्रयोग सत्रह सौ नवासी ईस्वी में राजा चेत सिंह के सिपाहियों की बोली के लिए हुआ। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, ऐतिहासिक तथ्य है, यह पूछा जा सकता है। बिहारी हिंदी उपभाषा की सबसे अधिक बोले जाने वाली बोली जो है वो भोजपुरी है। बिहारी हिंदी उपवर्ग की सर्वाधिक महत्वपूर्ण बोली भोजपुरी है। लोक प्रचलन की दृष्टि से यह हिंदी की सबसे बड़ी बोली है। भारत के बाहर भी जैसे मॉरिशस, सॉरी फिजी आदि देशों में यह अत्यधिक प्रचलित है। भिखारी ठाकुर को भोजपुरी का शेक्सपियर कहा जाता है। उन्होंने विदेसिया सहित बारह नाटकों की रचना की है। अब मगही की अगर बात करें तो मगही या मागधी का अर्थ मगध की भाषा। मगही शब्द मागधी का विकसित रूप है। मगही का परिनिष्ठित रूप गया जिले में प्रयुक्त होता है। मगही में पर्याप्त लोक साहित्य उपलब्ध है। गोपीचंद और लोरिक के लोकगीत प्रसिद्ध है। अधिकरण कारक में मो का प्रयोग तथा सर्वनाम में आप का प्रयोग होता है इसमें। मैथिली की अगर बात करें तो मैथिली का उद्भव मागधी अपभ्रंश के मध्यवर्ती के रूप में हुआ। मिथिला की बोली को मैथिली कहा जाता है। उत्तरी मैथिली, दक्षिणी मैथिली, पूर्वी मैथिली, पश्चिमी मैथिली, छिका छिकी और जोलहा बोली मैथिली की छह उपबोलियां हैं। साहित्य की दृष्टि से मैथिली बिहारी हिंदी का सबसे संपन्न बोली है। सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भोजपुरी है और सबसे संपन्न कौन सी है? मैथिली है। मैथिली में छ और ल ध्वनियों का अत्यधिक प्रयोग किया जाता है। आवो छी, जाए छी, ऐसे मतलब इस तरह के शब्द प्रयोग होते हैं, मैंने सुना है तो मुझे आती नहीं इतनी। एक वचन और बहुवचन रूपों में अंतर दिखाने के लिए सब, सब ही, लोकन जैसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है। मैथिली में प्रयुक्त सर्वनाम जो होंगे अहा, ओकर, एकर आदि प्रयोग किया जाता है। इसकी क्रियाओं में कोई लिंग भेद नहीं होता, ठीक है। इसीलिए ज्यादातर देखिए बिहार के लोग कभी-कभी क्या करते हैं ना कि मतलब वे लिंग भेद में दिक्कत करने लग जाते हैं। मैथिली संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल है। पहाड़ी हिंदी उपभाषा की अगर बात करें, पहाड़ी हिंदी उत्तर भारत के पर्वतीय क्षेत्रों मुख्यतः कुमायूं तथा गढ़वाल में बोली जाती है। पहाड़ी हिंदी पर आर्य भाषा, संस्कृत, तिब्बती, चीनी, खस का भी प्रभाव रहा है। इसकी साहित्यिक परंपरा नहीं मिलती है पहाड़ी हिंदी की। इस उपवर्ग की बोलियों में सानुनासिक स्वरों की प्रधानता होती है।
इसकी बोलियां प्रायः ओकारांत होती हैं, घोड़ो, कालो, चलियो आदि। पहाड़ी हिंदी के अंतर्गत दो बोलियां आती हैं, कुमाऊनी और गढ़वाली। कुमाऊनी की अगर बात करते हैं, कुमाऊनी नैनीताल, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ क्षेत्र का पारंपरिक नाम कुरुमाचल है, जिसे कुमायूं कहते हैं। इसकी बोली कुमाऊनी हो गई। खसपरजिया, कुमैया, फल्दकोटिया, पछाई, चौगरखिया, गंगोला, दानपुरिया, सिराली, सुरियाली, अस्कोटी, जोहारी, रऊ रौचो भैंसी, भोटिया आदि ये कुमाऊनी उपबोलियां। इस पर राजस्थानी का प्रभाव है। इस प्रभाव के कारण र और ल ध्वनियां भी शामिल हैं। कौरवी के प्रभाव के कारण अल्प प्राणीकरण की प्रवृत्ति दिखाई पड़ती है। पुल्लिंग एक वचन में ओ का बहुवचन रूप कुमाऊनी में न होता है, जैसे घोड़ों का क्या हो जाएगा, घोड़न। कुमाऊनी में कारक चिन्हों के रूप में कर्ता के साथ ले कर्म के साथ कड़ी तथा करण के साथ थे का प्रयोग होता है। सहायक क्रिया छ रूप में प्रयुक्त होता है। गढ़वाली की अगर बात करें तो बावन गढ़ियों में बटे होने के कारण केदार खंड को गढ़वाल कहा जाता है और यहाँ की बोली गढ़वाली कहलाती है। उत्तराखंड राज्य के टिहरी गढ़वाल की बोली गढ़वाली का आदर्श रूप मानी जाती है, मूल रूप वही है। अब गढ़वाली में भोटिया, शक, किरात, नागा, खस जातियों की भाषाओं के अनेक तत्व शामिल हैं। ये जनजातियां हैं वहां की। इस पर पंजाबी, राजस्थानी का प्रभाव भी दिखाई देता है। स्वरों के अनुनासिकीकरण की प्रवृत्ति इसमें बहुतायत दिखाई पड़ती, जैसे छाया, <clears throat> दैत, पैसा आदि। कारक चिन्हों के रूप में कर्ता के साथ ल और कर्म के साथ कु, कुड़ी तथा करण के साथ से और ती पर सर्गों का प्रयोग होता है। अब बात करते हैं पूर्वी हिंदी उपभाषा की। पूर्वी हिंदी का क्षेत्र पूर्वी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ तक फैला हुआ है। अगर आप उत्तर प्रदेश का एक मैप रफली अगर इस तरह बनाए तो यह अगर मैप आप देखेंगे तो यहाँ ये निकला हुआ हिस्सा उत्तर प्रदेश का होता है। इस तरह से ये आपका, इस तरह से ये उत्तर प्रदेश बनता है। इस तरह से मैंने बनाने का प्रयास किया रफली। तो यह जो पूर्वी क्षेत्र है, आप अगर यहाँ देखोगे तो बिहार से भी मिला है, मध्य प्रदेश से भी मिला है, छत्तीसगढ़ से भी उत्तर प्रदेश मिला हुआ है इस प्रकार से, और झारखंड से भी मिला हुआ है। तो ये जो हिस्सा है पूर्वी का, यह आता है पूर्वी हिंदी की उपभाषा। प्राचीन समय में जिस क्षेत्र को उत्तरी कोसल तथा दक्षिणी कोसल कहा जाता था, वही क्षेत्र पूर्वी हिंदी का क्षेत्र है। इसकी सीमाओं का निर्धारण कानपुर से मिर्जापुर तथा लखीमपुर से बस्तर तक किया जाता है।
पूर्वी हिंदी के अंतर्गत तीन बोलियां आती हैं, कौन सी? अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। ये पूर्वी हिंदी की बोलियां हैं, ध्यान रखिएगा। अब बात अवधी की पहले कर लेते हैं। अवधी क्षेत्र अवध क्षेत्र में बोली जाती है। अवध अयोध्या का तद्भव रूप है। इस बोली के लिए कोसली, बैसवाड़ी शब्दों का भी प्रयोग किया जाता है। प्राकृत पैंगलम में पुरानी अवधी रूप के रूप देखने को मिलते हैं। बैसवाड़ी, मिर्जापुरी, बघौनी भोलानाथ तिवारी के अनुसार अवधी की मुख्य बोलियां हैं बैसवाड़ी, मिर्जापुरी और Baghauni. Fiji, Trinidad, Guyana, Mauritius, Dubai कुछ लोग अवधी में बातचीत भी करते हैं वहां। अवधी में उत्तम पुरुष और एक वचन के स्थान पर उत्तम पुरुष बहुवचन का प्रयोग होता है। इसमें कर्ता कारक की विभक्ति का प्रयोग नहीं करते हैं। अवधी के विकास को तीन कालों में विभाजित किया जाता है। प्रारंभ 1400 ईस्वी तक आदिकाल, 1400 से 1700 तक मध्यकाल, 1700 से आज तक आधुनिक काल। अब देखते हैं बघेली। रीवा के आसपास क्षेत्र बघेल राजपूतों के वर्चस्व के कारण बघेल खंड कहलाया। यहां बोली जाने वाली बोली बघेल खंडी या बघेली कहलाई। जुड़ार, गहोरा, तिरहारी बघेली की उपबोलियां हैं। बाबूराम सक्सेना बघेली को अवधी की ही एक उपबोली मानते हैं। अवधी और बघेली में बहुत सी समानताएं। छत्तीसगढ़ी। छत्तीसगढ़ी बोली वर्तमान में छत्तीसगढ़ राज्य की भाषा है। इतिहास में इस क्षेत्र को दक्षिणी कोसल भी कहा गया है। छत्तीसगढ़ी को लरिया या खलटाही भी कहते हैं। सरगुजिया, सदरी, बैगानी, बिंझवाली मुख्य उपबोलियां हैं। भोजपुरी, मगही, बघेली, मराठी, उड़िया भाषी क्षेत्रों से घिरा होने के कारण इनका प्रभाव स्पष्ट रूप से छत्तीसगढ़ी पर देखा जा सकता। अब देखते हैं पश्चिमी हिंदी उपभाषा। पश्चिमी हिंदी उप हिंदी भाषा का सबसे बड़ा वर्ग है जिसका क्षेत्र अंबाला से कानपुर तक, देहरादून से महाराष्ट्र के आरंभ तक विकसित है। इतना बड़ा क्षेत्र पर है। पहले ब्रज भाषा के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। ब्रज का अर्थ पशुओं या गायों का समूह या चारागाह। पशुपालन की अधिकता के कारण यह क्षेत्र व्रज कहलाया। इसकी बोली ब्रज भाषा। ब्रज या ब्रजी के एक बोली होने पर भी मध्य युग में हिंदी प्रदेश से बाहर पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र आदि क्षेत्रों में इसका प्रयोग हुआ। इससे जुड़ी साहित्य रचा जाता रहा। इस कारण भाषा शब्द ब्रज के साथ जुड़ गया और ब्रज भाषा शब्द बना।
इस बोली का आरंभिक रूप आदिकाल के साहित्य में पिंगल तथा मध्यकाल में भाखा नाम से मिलता है। बुक्सा, अंतर्वेदी, भरतपुरी, डांगी, माथुरी ब्रजभाषा की मुख्य उपबोलियां हैं। बंगाली कवि ईश्वर चंद्र गुप्त ने ब्रजबुली के शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया था। ब्रजभाषा का विकास भी तीन कालों में विभाजित किया जाता है। 1525 ईस्वी से आदिकाल तथा 1525 से 1800 ईस्वी तक मध्यकाल, 1800 से अब तक आधुनिक काल। अब बात करते हैं खड़ी बोली की। खड़ी बोली का दूसरा नाम कौरवी है। कौरवी का प्रयोग राहुल सांकृत्यायन ने किया था। बीम्स, सुनीत कुमार चटर्जी, धीरेन्द्र वर्मा भाषा वैज्ञानिकों ने के अनुसार खड़ी बोली का आधार कौरवी है। खड़ी बोली मानक हिंदी का आधार कोलब्रुक ने कन्नौजी को माना, स्टाविक मोहम्मद हुसैन ने ब्रज भाषा को माना और मसूद हसन खान ने हरियाणी को माना। विद्वानों के अनुसार खड़ी बोली का अर्थ, विद्वान इधर है और इधर खड़ी बोली का अर्थ दिया गया है। सुनीत कुमार चटर्जी सीधी इसका कहते हैं, कामता प्रसाद गुरु कर्कश कहते हैं, गिलक्राइस्ट गवारू कहते हैं, किशोरी दास वाजपेयी खड़ी पाई संबंधित कहते हैं, अन्य भाषा वैज्ञानिक से खरी या शुद्ध बोलते हैं। वर्तमान हिंदी, उर्दू, हिंदुस्तानी और दक्षिणी कुछ सीमा तक खड़ी बोली आधारित है। बात करें अगर बुंदेली की, तो बुंदेली बुंदेलखंड की बोली है। बुंदेलखंड नाम बुंदेला राजपूतों के आधिपत्य के कारण पड़ा। भूभाग की व्यापकता की दृष्टि से बुंदेली पश्चिमी हिंदी की सबसे व्यापक बोली है। बुंदेली में लोक साहित्य पर्याप्त मात्रा में है। ईशुरी के फाग बहुत प्रसिद्ध हैं। आल्हा एक प्रसिद्ध लोक गाथा है जिसे बुंदेली की ही एक उपबोली बनाफरी में लिखा गया था। धीरेन्द्र वर्मा मानते हैं बुंदेली कन्नौजी के समान ही ब्रज की एक उपबोली है। इसके उच्चारण में अल्प प्राणीकरण की प्रवृत्ति मिलती है, जैसे आधा, आधा, दूध का दूध। कन्नौजी में देखें तो कन्नौजी शब्द संस्कृत के कान्यकुब्ज शब्द से विकसित हुआ। कान्यकुब्ज कड़ौज या कन्नौज अब बना, इस तरह से बढ़ा आगे। कुछ विद्वान कन्नौजी को ब्रज भाषा का ही रूप मानते हैं। ग्रियर्सन इसे अलग बोली माना है। कन्नौज जनपद का पुराना नाम पांचाल था। इस बोली में मध्यम ह का लोप हो जाता है, जैसे जाही का जाई हो जाएगा, करहु का करहु। हिंदी की अंतिम महाप्राण ध्वनि का यहाँ अल्प प्राणीकरण हो जाता है, जैसे हाथ का हाथ हो जाएगा। कन्नौजी में अनुनासिकीकरण की प्रवृत्ति अत्यधिक मात्रा में मिलती है, जैसे बात का बात हो जाएगा। अब देखते हैं हरियाणवी।
इसका मूल संबंध हरियाणा से है। ग्रियर्सन इसे बांगरू कहता है। धीरेन्द्र वर्मा ने हरियाणी को स्वतंत्र बोली नहीं मानकर खड़ी बोली का एक रूप माना है। हरियाणी को जाटू भी कहते हैं। हरियाणा में लोक साहित्य पर्याप्त मात्रा में, जैसे आप देखेंगे रागनी संगीत वगैरह सुनेंगे। दक्षिणी की अगर बात करें, दक्षिणी हिंदी का अन्य नाम दकनी, दहलवी, हिंदवी और गुजरी। हैदराबाद में दक्षिणी हिंदी का एक विशिष्ट रूप प्रचलित है, जिसे हैदराबादी हिंदी कहा जाता है। गुजरी इसका वह रूप है जो गुजरात के कवियों के साहित्य में प्रयुक्त है, मोहम्मद शाह कादरी के काव्य में। दक्षिणी हिंदी के प्रमुख स्थान जो हैं वो आंध्र प्रदेश, कर्नाटक व मद्रास है। दक्षिणी हिंदी की मुख्य भी उपबोलियां कौन सी हैं? गुलबर्गी, बीदरी, बीजापुरी और हैदराबादी है। अब देखते हैं दक्षिणी हिंदी की प्रमुख विशेषताएं। विशेषताओं पे अगर बात करें इसकी, खड़ी बोली के सभी स्वर दक्षिणी हिंदी में मिलते हैं। खड़ी बोली के सभी व्यंजन भी इसमें मिलते हैं। इसके अतिरिक्त ग नुक्ता लगा के फ नुक्ता लगा के ध्वनियां अत्यधिक मात्रा में दिखाई देती हैं और ड़ के स्थान पर ड का प्रयोग करने की प्रवृत्ति मिलती है। जैसे पड़ा तो पड़ा हो जाएगा, ठीक है। महाप्राण ध्वनियों का अल्प प्राणीकरण काफी ध्वनियों में दिखाई देता है। जैसे मूरख का मूरख हो जाएगा, क्यों? क्योंकि क अल्प प्राण है और ख महाप्राण ध्वनि है। मुझे का मुझे हो जाएगा, धोखा का धोखा हो जाएगा। कहीं कहीं अल्प प्राण ध्वनियों का महाप्राणीकरण भी होता है। जैसे पलक, क अल्प प्राण है तो ख हो गया महाप्राण। पहचान, यहां पे जो च है यह अल्प प्राण लेकिन पछान हो जाएगा महाप्राण। एक शब्द की विभिन्न ध्वनियों के विपर्यय की प्रवृत्ति दक्षिणी में प्रमुख विशेषता है। जैसे लखनऊ का नकलऊ, विपर्यय का मतलब क्या हो? अलट पलट दिया जाना शब्द का, ठीक। कीचड़ का चीकड़ हो जाएगा, ठीक है। और पलट के अर्थ का अनर्थ तो नहीं समझ जाता है, मतलब का मतबल हो जाएगा। जैसे आप बहुत लोग सुनेंगे, बहुत लोग कहते हैं नकलऊ, ठीक है, नकलऊ बोलते हैं बहुत लोग। तो इस तरह सर्वनाम व्यवस्था इस प्रकार है। उत्तम पुरुष में मेरे को, हमन, मंज, मुंज, जैसे कहते हैं मेरे को जाना है, हमन बोला, ठीक है। मध्य पुरुष में देखते हैं तुझ, तुम्हें, आप ही, ठीक है। अन्य पुरुष में उनन या उनने। अन्य सर्वनाम में जित्ता, जित्ती, उत्ता, उत्ती। जित्ता वो करेगा, हाँ, मैं भी करेगा, ठीक है। तो इस तरह से क्रिया व्यवस्था के प्रमुख प्रयोग इस प्रकार हैं। जैसे वर्तमान काल में अहई, है, हैं, हूं, हैगा, ठीक है। खासकर दिल्ली उल्ली में ये बोला जाता है। जैसे आ, ये सामान हैगा, बच्चे भी यहाँ के ज्यादातर यह सामान हैगा, मतलब होगा को हैगा बोलेंगे। भूतकाल में कहया, बोलिया, था, थ्या। भविष्य काल के लिए होगा, होंगे, होंगी, चलसी, चलसू। भूतकाल की क्रिया में यकर प्रत्यय का प्रयोग भी काफी मात्रा में होता है, जैसे आकर, आयकर, रोकर, रोएकर आदि।
दक्षिणी हिंदी में आरंभिक काल में खड़ी बोली की शब्दावली भी सर्वाधिक प्रचलित रही। इसमें फारसीकरण की प्रवृत्ति बढ़ती गई। इसके अतिरिक्त मराठी, तेलुगु, कन्नड़ के स्थानीय शब्द भी सीमित मात्रा में शामिल होते गए। तो यहां पर यह हमने हिंदी का कुछ रूप। अब देखते हैं हिंदुस्तानी। हिंदुस्तानी के लिए आप अगली कक्षा का हमारे इंतजार करिए। मिलते हैं हम अपनी अगली कक्षा में। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद देखने के लिए। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, दोस्तों तक पहुंचाइए, क्योंकि यह कक्षा बहुत महत्वपूर्ण है। मैं पहले भी बता चुका हूं, व्याकरण का जो हिस्सा होता है ना किसी भी भाषा का, वह सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। तो प्लीज और दोस्तों तक पहुंचाइए, शेयर करिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगली क्लास में।